Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं ozonosphere. ये ये रिवीजन पार्ट है और ये रिवीजन लेसन है। मैं फिर से स्टार्ट करने जा रही हूँ क्लास टेन का Physical Science. मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छा रिस्पॉन्स देंगे। पिछले बार अच्छा रिस्पॉन्स नहीं होने के कारण मैं मुझे ये वीडियो बंद करना पड़ा था, लेकिन मुझे विश्वास है कि आप लोग फिर से मेरे इस वीडियो को ज़रूर लाइक करेंगे, ताकि और आपका लाइक he मुझे इंस्पायर करता है ताकि मैं आगे वीडियो बना सकूँ। सो देखते हैं आप लोग कितना रिस्पॉन्स करते हैं, तो आगे की वीडियो आपको जल्दी मिलते जाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये रिवीजन पार्ट है, इसके पहले भी वीडियो अपलोड हो चुके हैं। तो स्टार्ट करते हैं ozonosphere से। ozonosphere क्या होता है ये हम लोग सभी जानते हैं, फिर भी एक बार देख लेते हैं, अच्छे से समझ लेते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट लेसन है और इम्पॉर्टेंट पार्ट भी है। ozonosphere होता है स्ट्रेटोस्फीयर के निचले वाले भाग, जो कि पंद्रह से पचास किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला हुआ है। अच्छा, इसमें ओजोन गैस जो होती है, ओजोन गैस जिसका ओ थ्री जिसको कहा जाता है, आ, उसकी प्रधानता होती है। यह गैस क्या काम करती है? यह गैस सूर्य से निकलने वाले जो जितनी भी अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं हानिकारक, ये हानिकारक इसलिए लॉन्ग वेवलेंथ वाली, लॉन्ग वेवलेंथ वाली ये रेज होती हैं और ये पराबैंगनी किरणें बहुत ज़्यादा हानिकारक होती हैं। तो इन किरणों को ये सोख लेता है। यदि ये ऐसा नहीं करता है, ये पार्ट, ये ओजोन मंडल जो ऐसा नहीं करता तो क्या होता, हमारी पृथ्वी पर इतनी गर्मी आती, इतनी गर्मी होती कि जो जितनी गर्मी अभी होती है उनसे बहुत ज़्यादा होती और पृथ्वी का धरातल हमेशा सूखा ही रहता, कभी हरे पेड़ पौधे ही नहीं होते। तो इस पराबैंगनी किरणें यानी अल्ट्रावायलेट रेज को अवशोषित करके पृथ्वी पर बहुत कम मात्रा में उसकी मात्रा को भेजता है, ठीक है। और ओजोन मंडल कैसे बनता है इसके बारे में भी हम लोग जानेंगे। ओजोन मंडल में जो मौजूद जो ऑक्सीजन के जो एटम होते हैं ओ ओ टू की अणु क्या करते हैं कि सूर्य की पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करके उसके बाद वो परमाणिक ऑक्सीजन में बदल जाते हैं और फिर दूसरे जो ऑक्सीजन के साथ मिलकर ये क्या बनाते हैं, ओ थ्री का निर्माण करते हैं। अभी हम लोग देखेंगे ये पूरा रिएक्शन। ओजोन भी क्या करता है कि फिर से पराबैंगनी किरणों को, पराबैंगनी किरणें यानी कि अल्ट्रावायलेट रेज को ऊर्जा को प्राप्त कर फिर से ऑक्सीजन में बदल जाता है। इस तरह से क्या होता है कि ऑक्सीजन का टूटना, ओजोन का बनना, फिर ओजोन का टूटना, ऑक्सीजन का बनना, ये प्रोसीजर चलते रहता है। और ये प्रोसीजर कहाँ होता है, ये ozonosphere में होते रहता है, ठीक है। इसीलिए पृथ्वी के ऊपर एक सुरक्षा कवच का बहुत बड़ा काम करता है और हमारे ऊपर भी। तो इसको हम लोग रिएक्शन में ऐसे देख लेते हैं जी कि ये कुछ ऐसे गैसें भी होती हैं जो हमारे ही द्वारा बहुत सारी ऐसे गैस गैसें उत्पन्न होती हैं, जैसे कि वायुमंडल में कुछ गैसें जैसे कि नाइट्रोजन के ऑक्साइड होते हैं, एन ओ और एन टू ओ और क्लोरोफ्लोरोकार्बन सी एफ सी एस, इसमें जो हाइड्रोक्सिल मूलक वाले ओ एच होते हैं या फिर जिनको हेलोन भी कहा जाता है, कौन से सी एफ टू B R C L, C F three B R, ये जितनी भी ऐसे गैसेस होती हैं ये ओजोन से प्रतिक्रिया करके क्या करती हैं कि उनके अणुओं को ये नष्ट करती हैं, ठीक है, और, और फिर से ये ओजोन को ऑक्सीजन में कन्वर्ट करते जाती हैं। तो इससे क्या होता है कि जो खुद का जो उसका प्रोसीजर है वो चेंज होते जाता है और ओजोन की मात्रा धीरे-धीरे कम होते जाती है। तो इन गैसों को रोकना पड़ेगा। कैसे रोकेंगे अभी हम लोग इस, आ, इस वीडियो में अच्छे से देखेंगे, ठीक है। ozonosphere क्या होता है? ozonosphere होता है, the ozonosphere is the lower region of stratosphere. Lower region होता है, कहीं कहीं बुक में 15 से 25 किलोमीटर दिया हुआ है, कहीं कहीं के पर तक किलोमीटर का, आ, जैसे आपके बुक में दिया गया है 15 से 50 किलोमीटर, कहीं कहीं पर 15 से 25 kilometre above the earth surface in which there is an appreciable ozone concentration. यहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में एक कॉन्सेंट्रेशन, ओजोन का कॉन्सेंट्रेशन होता है, बहुत अधिक मात्रा में होता है। It is also termed as the ozone layer, इनको ओजोन लेयर के नाम से भी जाना जाता है। ओजोन का फॉर्मेशन होता कैसे है? फॉर्मेशन ऑफ ओजोन, ओजोन बनता कैसे है? तो ozone at, at the higher levels of the atmosphere is the product of UV radiation. Higher levels जो एटमॉस्फेयर का जो होता है ना, वहाँ यूवी के प्रोडक्ट के कारण, यानी उसके साथ ये रिएक्शन के कारण ही, जो कि एक्टिंग ऑन ऑक्सीजन मॉलिक्यूल, जो कि ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स के साथ यूवी किरणें जब रिएक्ट करती हैं, the higher energy UV radiation split apart some molecular oxygen. Oxygen के जो मॉलिक्यूलर होते हैं उसको क्या करते हैं कि ये लोग फ्री ऑक्सीजन में, फ्री ऑक्सीजन एटम में यूवी रेडिएशन जो होता है, और यूवी रेडिएशन का यानी कि अल्ट्रावायलेट किरणों का या पराबैंगनी किरणों की जो एनर्जी होती है वो ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल को ऑक्सीजन एटम में कन्वर्ट कर देता है, बदल देता है, जो कि फ्री ऑक्सीजन एटम में बदल देता है। उसके बाद क्या करता है कि these oxygen, these atoms then combine with the molecular oxygen. उसके बाद ये क्या करते हैं, जो फ्री जो एटम हो जाते हैं ना, ये मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन के साथ फिर से रिएक्ट करके ओजोन बनाते हैं। देखिए कि स्टेप वन में क्या हो रहा है, ऑक्सीजन एटम, ऑक्सीजन के दो मॉलिक्यूल ओ, ओ है, ओ टू है, तो दो मॉलिक्यूल अल्ट्रावायलेट जो कि सनलाइट से आ रहा है, उसके बाद इसको क्या बनाया है, फ्री ऑक्सीजन में, यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ, यहाँ पर फ्री ऑक्सीजन एटम में कन्वर्ट कर देता है ओ और यहाँ पर ओ, ठीक है। उसके बाद ये फिर क्या कर रहे हैं कि ये जो मॉलिक्यूलर था ओ टू था, इसको एक सिंगल, ये वाला सिंगल वाला ये इसके साथ कंबाइन कर लेता है, और फिर ये वाला इसके साथ कंबाइन करके क्या बना रहा है, ये बना रहा है आपका, आ, ये बना रहा है आपका ओ थ्री, ठीक है। यहाँ पर शॉर्ट ऐसे करके दिखा देती हूँ। ओवरऑल रिएक्शन क्या होता है कि तीन ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल मिलके बनाते हैं सनलाइट के साथ प्रक्रिया करके दो ओजोन के मॉलिक्यूल बनाते हैं, ठीक है। ये इस तरह से रिएक्शन होता है। तो स्टेप वन में हम लोग क्या समझेंगे कि ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल अल्ट्रावायलेट रेज के साथ रिएक्ट करके ओ, ओ यानी कि ऑक्सीजन एटम में कन्वर्ट हो जाते हैं, और एक ऑक्सीजन एटम ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के साथ मिलके क्या बनाता है, ओजोन बनाता है, ठीक है।
उसके बाद देख, जैसे कि हमने देखा कि ओजोन का फॉर्मेशन किस तरह से होता है, अब हम लोग देख रहे हैं क्या कि ओजोन का डिप्लीशन किस तरह से होता है, यानी ओजोन का नष्ट यानी क्षय किस प्रकार से होता है। तो बहुत सारी ऐसे गैसेस होती हैं जो कि ओजोन को डिप्लीशन में बहुत हेल्प करती हैं, यानी ओजोन धीरे धीरे क्षय होते जा रहा है। तो क्यों क्षय हो रहा है, किस तरह से ये प्रतिक्रिया हो रही है? तो वो जो ओजोन लेयर है, the ozone layer acts as a natural filter, ये नेचुरल फिल्टर का काम कर रहा है। Absorbing most of the sun burning ultraviolet rays, जो अल्ट्रावायलेट रेज जो सन के पास से आती है उनको ये क्या करता है, एब्जॉर्ब करके। उसके बाद जो स्ट्रेटोस्फेयर में ओजोन का डिप्लेशन का डिप्लेशन का काम शुरू होता है, leads to an to an increase in ultraviolet जो रेज होती हैं that react with the earth surface, वहाँ पर जाकर ये अर्थ सरफेस के पास ये रिएक्ट करने के बाद इनकी जो संख्या होती है धीरे धीरे ओजोन का कम होते जाता है। Where it can it can be disturb biological process, biological process के द्वारा and damaged a number of materials, जो कि डैमेज होता है बहुत सारे ऐसे नंबर ऑफ मटेरियल्स के द्वारा भी ये डैमेज होते जा रहे हैं। मोस्ट ऑफ द गैसेस जब होते हैं जैसे कि एन ओ और एन टू होते हैं, या फिर chlorofluorocarbon C F C S, या फिर हेलोन जिसको कहा जाता है, हेलोन में आपका क्लोरीन भी आता है, ब्रोमीन भी आता है, ये सब आते हैं। विच डिस्ट्रॉयड ओजोन लेयर, जो कि क्या करते हैं, ओजोन लेयर को डिस्ट्रॉयड नष्ट करते जाते हैं। कैसे डिस्ट्रॉय नष्ट करते जा रहे हैं, देखिए जब क्लोरीन का एक मॉलिक्यूल ओजोन के साथ क्रिया क्रिया करता है तो सी एल ओ बनाता है और ऑक्सीजन में कन्वर्ट कर देता है। किसको, ओजोन को ये ऑक्सीजन में कन्वर्ट कर रहा है, ठीक है। उसके बाद फिर ये क्या कर रहा है कि जो सी एल ओ बना वो फिर ओजोन के साथ क्रिया करके फिर फिर से क्या बना रहा है, क्लोरीन का एक फ्री मॉलिक्यूल बना देता है और उसके बाद से फिर ऑक्सीजन में आ, उसको कन्वर्ट कर देता है। तो ये जो क्रिया, जो प्रतिक्रिया होती है कंटिन्यूअस चलते ही जाती है और क्लोरीन मॉलिक्यूल फ्री होते जाते हैं और फिर ये क्लोरीन रिएक्ट करते हैं ऑक्सीजन के साथ, फिर ये क्या करते हैं कि उसको ऑक्सीजन में, सॉरी, फिर ये क्लोरीन मॉलिक्यूल ओजोन के साथ क्रिया करते हैं और फिर इसको ऑक्सीजन में कन्वर्ट करते ही जाते हैं। तो ये जो क्रिया होती है वो चलते रहती हैं। धीरे धीरे क्या हो रहा है कि ओजोन की जो परत होती जा रही है वो कम होती जा रही है। ये ऐसा कुछ ऐसा है नहीं कि बहुत बड़ा एक छत जैसा है, ये क्या है, ये सब गैसियस पड़ते हैं, गैसियस लेयर है, ये गैसियस लेयर है। धीरे धीरे क्या होगा, एक गैस के साथ एक गैस रिएक्ट कर रहा है तो ऐसा नहीं है कि हाँ ठोस चीज़ें हैं वहाँ पर ये एक बड़ा सा छत जैसा है उसको आप ढक देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। ओजोन का एक लेयर है, गैसियस लेयर है, ठीक है। वो किस तरह से नष्ट हो रहा है, ओजोन के इस तरह से नष्ट होने का कारण क्या है, हम लोग जो यूज़ करते हैं ना, हमारे बहुत सारे ऐसे आ, जैसे एयर कंडीशनर, एयर कंडीशन कहिए या फिर बहुत सारे रेफ्रिजरेटर से इस तरह की गैसेस निकलती हैं और यदि क्लोरीन और ब्रोमीन जो हेलोन जो होती हैं उनका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने के कारण ये मॉलिक्यूल क्या करते हैं, ओजोन की परतों को नष्ट करते हैं, ठीक है।
ओजोन लेयर का कितना महत्व है हमारे लिए, ये बहुत ज़्यादा महत्व हमारे लिए है। द मेन एडवांटेजेस क्या है ओजोन लेयर का कि ये अल्ट्रावायलेट रेज को बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करते हैं और क्या करते हैं कि preventing it to reach the earth surface which is very harmful, जो कि बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है और ये इसको पृथ्वी तक पहुँचने में, इसको पहुँचने ही नहीं देते हैं। और क्या हो सकता है कि यदि ओजोन की परत धीरे धीरे क्षय होगी तो समताप मंडल में क्या होगा कि इसकी तापमान की वृद्धि होते जाएगी, ठीक है। जब ये धीरे धीरे ओजोन का परत नष्ट होते जाएगा तो क्या होगा कि जो स्ट्रेटोस्फीयर है उसमें तापमान की वृद्धि होती जाएगी और पूरा जो हमारी पृथ्वी है वो तपने लगेगी, ठीक है। इसमें क्या होगा कि मनुष्य में त्वचा में कैंसर हो सकता है, आँख की बीमारी हो सकती है, या फिर प्रजनन क्षमता की भी कमी आ सकती है। रोग प्रतिरोधक क्षमता तो ऐसे भी घट रही रही है और कुछ पेड़ पौधों की भी वृद्धि में भी कमी आ सकती है। बहुत ज़्यादा तापमान बढ़ेगा तो पेड़ पौधे भी कम ही मात्रा में बढ़ेंगे और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया भी घट सकती है, जिसके कारण फल और बीज भी कम ही होंगे। तो एक ओजोन के लेयर से ये हम सबका कर्तव्य बनता है कि हम लोग क्या करें कि इस ओजोन के लेयर को घटने का काम कम करें, अपने यूज़ को कम करें, ठीक है। तो उसके बाद का हम लोग टॉपिक देखते हैं, आइनोस्फीयर क्या होता है, ठीक है। तो ये देखिए हमारा आइनोस्फीयर क्या होता है। आइनोस्फीयर जिसको आयन मंडल भी कहा जाता है, ये क्या है, समताप मंडल के ऊपर जो है ना वो 80 से 600 किलोमीटर लिखा हुआ है, यहाँ 60 किलोमीटर लिखा हुआ है किसी किसी बुक में। तो यहाँ स्टार्टिंग, सॉरी यहाँ आर होगा स्टार्टिंग, यहाँ पर लिखा हुआ है कि ऊंचाई, ऊंचाई 600 किलोमीटर तक की ऊंचाई के मंडल को क्या कहा जाता है, आयन मंडल कहा जाता है। यहाँ पर जो सूर्य की किरणें हैं ना बहुत बहुत ज़्यादा तेज होती हैं, तो ये क्या करती हैं और इस जगह का जो तापक्रम है इसी कारण से इस जगह का जो तापक्रम है बहुत तेजी से बढ़ने लगता है। और तापक्रम के इतना तेजी से बढ़ने के कारण, मतलब इतना तेजी से बढ़ता है अबाउट 75 डिग्री सेंटीग्रेड से 2000 सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है। और उस जगह का जो तापक्रम है इतना पहुँचने के कारण, अत्यधिक गर्मी के कारण इस भाग में जो ऑक्सीजन और हीलियम के जो कणों का क्या होता है, आयनीकरण हो जाता है। आयनीकरण कैसे हो रहा है, जब सूर्य की किरणें इस भाग में बहुत ज़्यादा तेज होती हैं और इतनी तेजी के कारण, जितना टेम्परेचर बढ़ने के कारण जो ऑक्सीजन और हीलियम के जो कण होते हैं वो आयनीकरण हो जाते हैं। आयनों के अधिकता कारण ही इस मंडल का नाम, इस पार्ट का नाम दिया गया है आयन मंडल। ये क्या करते हैं, ये जो कण होती है अवशोषित कण, ये अवशोषित कण दिन में सूर्य के से प्रकाश प्राप्त करते हैं और रात के, रात में ये दिन के संचित प्रकाश को आकाश में लौटा देते हैं। अभी मैं आपको दिखाऊंगी स्क्रीन पे एक कि किस तरह से ये सुमेरी जो सुम, जो ध्रुवीय ज्योति क्या होती है और सुमेरु ज्योति क्या होती है, कुमेरु ज्योति क्या होती है, ये आपके एक स्क्रीन पे दिखाऊँगी जो कि नासा से प्राप्त एक, एक फोटो को है। तो ये वहाँ से हमें ये जो किरणें होती है ना, इसी कारण से इस अंधेरी रात में भी कुछ प्रकाश की किरणें दक्षिणी ध्रुवों के पास कुम, कुमेरु ज्योति जिसको कहा जाता है, जो चमकता हुआ दिखाई देता है, और उत्तरी ध्रुवों के पास सुमेरु ज्योति इस तरह से दिखाई देता है। इस मंडल का सबसे ज्यादा काम क्या होता है कि ये मंडल रेडियो तरंगों को क्या करती है, पृथ्वी के सभी जगह पर इसको परावर्तित कर देती हैं, ठीक है। और इसी कारण हमें सभी जगह पर जीपीएस और रेडियो सिग्नल्स प्राप्त होते हैं। और पृथ्वी के पृथ्वी पर इसी को ही, इस मंडल के द्वारा ही ये परावर्तित कर देती हैं, जो कि हम पृथ्वी के विभिन्न भागों में रेडियो स्टेशनों को वायरलेस के द्वारा भी, बिना वायर के द्वारा एंड वायरलेस के द्वारा भी हम लोग आवाज को सुन सकते हैं, वायरलेस के कारण भी। तो आयनोस्फीयर क्या होता है कि a dense layer of molecules and electrically charged particles जिसको कहा जाता है, उसको आयनोस्फीयर का नाम दिया गया है। डेंस लेयर, डेंस लेयर बहुत ज़्यादा घना मॉलिक्यूल्स का लेयर होता है जो कि इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड पार्टिकल्स होते हैं उसमें, इसीलिए उस जगह का नाम दिया गया है क्या, आयनोस्फीयर। ठीक है, आपको समझ में आ रहा है कि उस जगह पर सूर्य किरणें बहुत ज़्यादा तेजी से होती हैं, बहुत ज़्यादा तेज होती हैं, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ने के कारण ऑक्सीजन और हीलियम के कण क्या होते हैं, आयनीकरण हो जाते हैं, इसी कारण से इस पार्ट का नाम दिया गया है आयनोस्फीयर। और जो कि कहाँ फैला हुआ है, ये फैला हुआ है hangs in the earth upper atmosphere में फैला हुआ है, जो कि स्टार्टिंग इतना स्टार्टिंग 35 माइल्स के अबाउट में, जो कि प्लानिट हमारे सरफेस से इतने ऊंचाई पर ये स्टार्ट हो जाता है। Ionosphere also plays a role in our everyday communications, और हमारे नेविगेशन में बहुत ज़्यादा आयनोस्फीयर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कैसे? रेडियो और जितना जीपीएस सिग्नल हमें मिलते हैं जो कि वायरलेस होते हैं, इनके द्वारा ही ये हमें वापस परावर्तित करके हमारे इस जितने सिग्नल है ये परावर्तित कर देते हैं, और जिसके कारण हम एक जगह पर होते हुए भी बहुत सारे सिग्नल्स को सुन सकते हैं, देख सकते हैं, रेडियो वगैरह सुन सकते हैं। Ionosphere absorbing the those harmful extreme ultraviolet rays को भी ये क्या करते हैं, जो बहुत ज़्यादा अल्ट्रावायलेट हानिकारक जो यूवी किरणें आती हैं उनको ये क्या करते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और the electrically charge particle in the ionosphere also reflect some of the waves coming from the earth. ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकली चार्ज जो पार्टिकल्स होते हैं आयनोस्फीयर के, ये क्या करते हैं कि पृथ्वी को फिर से वहाँ पर लौटा भी देते हैं। It is also responsible for ionizing the atmosphere by solar radiation के द्वारा भी ये बहुत ज़्यादा आयोनाइज करके एटमॉस्फेयर में ये बहुत बड़ा रेडिएशन का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। सोलर रेडिएशन को भी ये लोग आयोनाइज कर देते हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो जिस तरह से ozonosphere बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसी तरह से आयनोस्फीयर भी इंपॉर्टेंट है। अभी एक स्क्रीन पे आपको एक छोटा सा इमेज दिखेगा जो कि आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर जो बुक में लिखा है ना, हमारे बुक में आयन आयन मंडल में यहाँ देखिए आपको दिख रहा होगा, यहाँ जो दिख रहा है ध्रुवीय ज्योति क्या है और सुमेरु ज्योति और कुमेरु ज्योति क्या है, तो ये अभी हम आपको दिखाऊंगी जो नासा से प्राप्त एक पिक्चर के द्वारा है, ठीक है।
ये जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है ये नासा से प्राप्त एक पिक्चर है जो कि हमें बता रही है दक्षिणी ध्रुवों का एक दक्षिणी ध्रुवों का एक ऑरा है। इसको ध्रुवीय ज्योति, दक्षिणी ध्रुवों के जो ज्योति को क्या कहा जाता है, कुमेरी ज्योति कहा जाता है। जो आपको लाइट ग्रीन कलर का यहाँ पे जो दिख रहा है ना, यहाँ पे जो दिख रहा है आपको ये, ये जो लाइट दिख रहा है वो उसी के कारण होता है, आयनोस्फीयर के कारण ही। इस कारण क्या होता है, अंधेरी रात में कुछ प्रकाश की किरणें दक्षिणी ध्रुव के पास कुमेरी ज्योति जिसको कहा जाता है, ये वापस आकाश में कुछ प्रकाश की किरणों को लौटा देते हैं और अंधेरी रात में ये कुछ पृथ्वी पर कुछ इस तरह का स्क्रीन हमें दिखने को मिलता है, ठीक है। तो मुझे आ, समझ में आ रहा है कि आप लोग को अच्छे से समझ में आया होगा आयनोस्फीयर और, और, और ozonosphere. यदि कुछ प्रॉब्लम होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट और ग्लोबल वार्मिंग में। मैं जल्दी जल्दी वीडियो लाऊंगी ताकि आप लोग भी जल्दी जल्दी से देखिए और हमारे इस चैनल को ज़रूर से लाइक करिए। आपका लाइक और सब्सक्रिप्शन ही हमें अप्रिसिएट करता है, हम ताकि और भी ज़्यादा अच्छा से अच्छा और भी कर सकें, ओके। तो हमें मोटिवेट करने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So keep watching, bye bye, thank you.